एक जनवरी नए साल के दिन तुलसी में बाँध देना ये एक चीज़ बना देगा करोड़पति। दोस्तों, नया साल आने में बस कुछ ही दूर है। हमें एक नए सुबह के साथ नए कल की शुरुआत करना चाहिए। नए साल पर अगर आप ये काम करें तो दुनिया की कोई ताकत आपके भविष्य पर ग्रहण नहीं लगा सकती। अगर आप चाहते हैं पूरी ज़िंदगी भर आपका साल अच्छा से गुजरे तो आप नए साल पर ये काम ज़रूर कर लेना। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि नए साल के दिन यानी कि एक जनवरी के दिन कैसे आपको क्या करना है और अपने पुराने कल को भुला करके नए कल की अच्छी शुरुआत कैसे करनी है। तो बिल्कुल ही ये समय आपके लिए अच्छा रहेगा। साथ ही ये भी बताऊंगा कि तुलसी में नए साल के दिन जरूर ये एक चीज़ बांध देना, पूरे साल जमकर पैसा बरसेगा, घर से गरीबी दूर हो जाएगी। क्योंकि दोस्तों, नए साल के दिन तुलसी में बांधना भी जरूरी है ये एक चीज़। दोस्तों, साथ ही बता दें कि नए साल की शुरुआत माता लक्ष्मी जी का स्मरण करके करें। नए साल के दिन अगर माता लक्ष्मी जी का स्मरण करके करते हैं तो पूरा साल शुभ जाता है। नए साल के दिन अपने घर की मुख्य चीजें जैसे कि रुपए पैसे से संबंधित, सोने चांदी से संबंधित या मुख्य वस्तुएं किसी को भी ना दें, इस बात का ध्यान रखिएगा। और नए साल के दिन आप माता लक्ष्मी जी की सबसे प्रिय वस्तु, जो उनकी प्रिय वस्तुएं हैं, वो जरूर अपने घर लाइएगा। नए साल के दिन क्रोध ना करिएगा। नए साल के दिन पूरा यानी कि चेहरा हंसमुख होना चाहिए, प्रसन्न मुद्रा में रहना चाहिए। परिवारजनों के साथ आपको मिलजुल कर कुछ महत्वपूर्ण बातें शेयर करनी चाहिए जो भविष्य की योजनाओं पर काम करें और कुछ शुभ लाभ के लिए कुछ अच्छी चीज़ें भी बनानी चाहिए, जैसे कि नए साल के दिन मीठा खा के शुभ दिन शुभ दिन शुभ दिन की शुरुआत करनी चाहिए। साथ ही साथ दोस्तों, नए साल के दिन तुलसी माँ की पूजा करें। जिस प्रकार से माता लक्ष्मी जी की आप पूजा करेंगे, उसी प्रकार से तुलसी माँ की भी पूजा जरूर करें। क्योंकि दोस्तों, तुलसी तो सब लगाते हैं, लेकिन इस बात को बहुत कम लोग जानते हैं। इसलिए तुलसी के नीचे नए साल के दिन बांधे ये एक चीज, माँ तुलसी का मिलता है ढेर सारा आशीर्वाद। माँ लक्ष्मी जी होती हैं आकर्षित, घर में नहीं आते कष्ट। दोस्तों, नया साल जितना शुभ होता है, पूरा साल उतना ही शुभ चला जाता है। इसलिए नए साल के दिन, खासकर एक जनवरी के दिन शुभ यानी कार्यक्रम और शुभ कार्य करके दिन की शुरुआत करें। माता लक्ष्मी जी का स्मरण करें, तुलसी माँ की पूजा आराधना करके दिन की शुरुआत करनी चाहिए। दोस्तों, तुलसी का पौधा अगर आपके घर में नए साल के दिन लगा है तो ये आपके परिवार के लिए बहुत ही लाभकारी है। तुलसी के पौधे में माता लक्ष्मी जी का निवास माना जाता है और नियमित रूप से तुलसी के पौधे की पूजा करने से लाभ अवश्य मिलता है। वेद पुराण में विस्तार पूर्वक बताए गए हैं, लेकिन इसी के साथ क्या आप जानते हैं कि तुलसी के नीचे नए साल के दिन बांधने पर ये एक चीज माँ तुलसी का मिलता है आशीर्वाद, आपको वो सारी खुशी मिल जाती है जिसके आप हकदार हैं।
लेकिन तुलसी के नीचे नए साल के दिन ये चीज़ बांधना भी है ज़रूरी। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे एक विनती है, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और ऐसी आध्यात्मिक जानकारी हमेशा आपको प्राप्त हो तो इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करिएगा। दोस्तों, हिंदू धर्म में तुलसी माता को देवी लक्ष्मी जी के समान ही पूजनीय माना जाता है। हर घर में तुलसी माता का पौधा पाया जाता है। भगवान विष्णु जी की पत्नी बिंद्रा मानकर देव प्रबोधिनी एकादशी के दिन तुलसी और शालिग्राम का विवाह करवाने की भी हमारे यहाँ परंपरा है। शास्त्रों के अनुसार जिन घरों में तुलसी का पौधा हरा भरा रहता है, खासकर नए साल के दिन, उस घर में सुख, शांति और समृद्धि बनी रहती है। भगवान विष्णु जी की पूजा और प्रसाद में तुलसी का पत्ता होना सबसे ज़रूरी माना जाता है, क्योंकि इनके बिना पूजा अपूर्ण मानी जाती है। इन्हीं कारणों से सभी हिंदू परिवारों में तुलसी का पौधा ज़रूर होता है। अगर आपके घर में नए साल के दिन तुलसी का पौधा है तो सुख, शांति और समृद्धि के लिए तुलसी को आप लाल चुनरी अवश्य नए साल के दिन उड़ाना चाहिए। अगर लोग, अक्सर लोग अनजाने अनजाने में कई गलतियाँ कर बैठते हैं, वो लोग तुलसी का पौधा तो लगाते हैं, लेकिन यानी कि माता रानी को चुनरी नए साल के दिन नहीं उड़ाते, जिसके कारण उन्हें फलों की प्राप्ति नहीं होती। हमेशा याद रखें, माता रानी को नए साल के दिन चुनरी अवश्य उड़ानी चाहिए। तुलसी न केवल एक पौधा है, बल्कि यह हमारी माता है, यानी कि माँ है। आपको बता दें कि तुलसी को चुनरी उड़ाकर रखा जाता है नए साल के दिन। नए साल के दिन तुलसी में अगर चुनरी उड़ा के रखते हैं तो पूरे साल माँ लक्ष्मी कृपा बरसती है। लेकिन इस बात का ध्यान कुछ खासी लोग रखते हैं। कई लोग तो ये भी गलतियाँ करते हैं कि तुलसी की चुनरी काफ़ी पुरानी हो जाती है और फट जाती है, लेकिन कई शुभ दिवस पर या कोई शुभ दिवस पर जैसे कि चुनरी लोग बदल देते हैं। लेकिन आपको न केवल त्योहारों पर बल्कि आपको नए साल के पहले दिन, आपको एक जनवरी के ही दिन आप ये काम कर लें, यानी कि साफ़ सुथरी चुनरी माँ को हमेशा ओढ़ाना चाहिए। चुनरी ओढ़ाते समय माँ से विशेष प्रार्थना करें, वरना माता तुलसी नाराज़ होती हैं और आपको फलों की प्राप्ति नहीं हो पाती। तुलसी में कई दिव्य शक्तियाँ विराजमान हैं। जो लोग तुलसी विवाह कराते हैं, उन्हें कभी भी कष्ट नहीं आते हैं। स्वर्ग की प्राप्ति होती है, बड़ी प्रसन्नता मिलती है। दोस्तों, अगर आपके पास चुनरी नहीं है तो आप माँ तुलसी को लाल धागा ही बाँध सकते हैं। लाल धागा बांधते हुए, यानी कि माँ से प्रार्थना करें, कभी भी खाली पौधा घर में नहीं लगाएँ। तुलसी माँ नाराज़ होती है और आपको फलों की प्राप्ति नहीं हो पाती है। दोस्तों, तुलसी के पास आपको कड़वे बोल वचन नहीं बोलने चाहिए। दोस्तों, आप एक लाल धागा ले लें, कलावा ले लें, पाँच हल्दी की गांठ उसमें बाँध दें और आप फिर तुलसी के नीचे बाँध दें, तुलसी के पेड़ में, तुलसी की जड़ों में बाँध दें। ऐसा करते हैं तो माता तुलसी की ढेर कृपा बरसती है और फलों की प्राप्ति होती है।
माँ तुलसी की आप नए साल के दिन पूजा विधिवत करें, उन्हें एक लोटा जल दें और साथ ही जल देते समय जल में थोड़े से आप मिश्री, थोड़े से हल्दी और आप लाल पुष्प डालकर ही उन्हें जल दें। इससे माता तुलसी जी प्रसन्न होती हैं, पूरे साल धन की कमी नहीं होती है। साथ ही साथ तुलसी के पास कड़वे बोल वचन ना बोलें और इसके आसपास जूते चप्पल पोछा नहीं रखना चाहिए। ऐसा करने से पाप माना जाता है। तुलसी के आसपास गंदगी भी नहीं करनी चाहिए। तुलसी के पौधे में शिवलिंग और गणेश जी की प्रतिमा नहीं रखनी चाहिए। तुलसी में कोई भी अन्य पौधा नहीं लगाना चाहिए। तुलसी का पौधा अगर जहाँ भी हो वहाँ पर सदैव साफ सफाई होनी चाहिए। तुलसी के पास कपड़े नहीं सुखाना चाहिए। तुलसी का पत्ता नाखून से नहीं तोड़ना चाहिए। माँ क्रोधित होती हैं। तुलसी के पत्ते सूख कर गिर जाएं तो उन्हें कूड़े में नहीं डालना चाहिए, पानी में या फिर मिट्टी में दबा देना चाहिए। तुलसी के पत्ता रविवार रविवार को भी नहीं तोड़ना चाहिए और ना ही रविवार को पूजा करनी चाहिए। तुलसी की सुबह शाम पूजा करनी चाहिए और शाम के वक्त दीपक जलाना चाहिए। नए साल के दिन आप एक शुद्ध घी का दीपक जरूर तुलसी माता के नीचे जलाएं। दोस्तों, बता दें कि आपको नए साल के दिन आपको तुलसी माँ के पास अगर चुनरी नहीं है तो आप एक लाल धागा ले लें या फिर आप चुनरी भी ले सकते हैं। एक लाल धागा में आप हल्दी या फिर आप चाहें तो दो लौंग और दो इलायची और आप चाहें तो एक रुपये का सिक्का भी आप यानी कि माँ को आप यानी कि बांध कर चढ़ा दें या फिर उन्हें बांध दें, लेकिन एक रुपये का सिक्का नहीं बांध सकते तो आप दो लौंग ले लें और आप इलायची और पांच हल्दी की गांठ आप लाल धागे को जरूर बांधें। और अगर आपके पास नहीं है लौंग इलायची या फिर आपके पास नहीं है हल्दी, साबुत हल्दी, तो आप लाल धागा जरूर अपनी मनोकामना बोलते हुए बोल दें। जितनी बार मनोकामना बोलेंगे उतनी ही धागा बांधे तुलसी के नीचे। जरूर आप करोड़पति बन जाओगे, लखपति बन जाओगे, किसी भी प्रकार की कोई भी मनोकामना अधूरी नहीं रहेगी। तो दोस्तों, अगर आप सच्चे दिल से माता तुलसी जी को अपने घर में नए साल के दिन बुलाना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखें जय माता तुलसी, आपका स्वागत है हमारे घर में। माता लक्ष्मी जी के लिए एक लाइक तो बनता है, साथ ही इसे शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।